नमस्कार किसान भाईयो आज हम आपको जूंडियर के 59 पाउर प्रो ट्रेक्टर के बारे में जनकारी देंगे 41 स्पाउर के अंदर ये ट्रेक्टर आता दोस्तो 3900 सीसी का इसका इंजन है और काफी कुछ चेंजिस किये हैं कंपनी ने इसके अंदर 2020 मोडल के अंदर काफी शांदार लुक के अंदर ये ट्रेक्टर आपको देखने को मिलेगा पाउर स्टेरिंग है इसके अंदर और फ्रंट में इसमें बैटरी रखे गई है और ट्रेक्टर को जो है बहुत ही शांदार और थोड़ा सा इसकी उचाई में भी फरक किया गया है थोड़ा उचा बनाया गया है ट्रेक्टर को और इसमें आप जो टायर देख सकते हैं यहाँ पर 6-16 के टायर हैं फ्रंट वाले और बैक टायर आपको 14 के मिलेंगे इस ट्रेक्टर के अंदर दोस्तो इस ट्रेक्टर का प्राइस का मैं आपको पहले अंदाजा दे देता हूँ यह ट्रेक्टर आपको 6 लाक रुपए के अराउंड में पड़ेगा इससे कम भी हो सकता थोड़ा बहुत ज्यादा भी हो सकता है तो इन लाइन पंप का यूज गया गया है तीन सिलेंडर के साथ दोस्तो यहाँ पर और कुलिंग के लिए प्रोपर वाटर कुलिंग का सिस्टम दिया गया है इसमें तो यहां पर silencer की अगर बात की जाए तो silencer जो है इसके अंदर बिलकुल एक सीधा और पतला silencer दिया गया है काफी शांदार देता है जो अपने silencer को और इस ट्रैक्टर की जो quality है दोस्तों material quality export quality है जो की बहुती जबरदस्त quality मानी गई है बहुती जो सालो साल चलते है जो डियर के ट्रैक्टर और इस पर company 5000 घंटे और पांच साल की जो warranty देती है कोई भी दिक्कत आती है साइडों में मडगार्ड की जो look है बहुती शांदार बनाएगी है टायरों में आपको weight नहीं मिलेगा आप बाहर से लगवा सकते हैं टायर के अंदर weight साइड में बैठने वाली जगह के उपर आपको एक छोटा सा टूल बोक्स मिल जाता उसके साथ यहां पर लाइटें अट्रैक्टिव है और मजबूत यहां पर 60 लिटर का diesel टैंक का यूज किया गया है पीछे एक छोटा लाइट लगाने के लिए लग दिया गया है उसके साथ यहां पर पीटियो के बात कीजा दोस्तों 541 एकनोमिक और शिंपल 540 चकर इसके अंदर आपको मिलेंगे यहां पर काफी हैवी लिटिंग जो है कितनी मोटी जो इसमें पत्ती का यूज किया गया है लिफ्टों में तो बहुत ही जो एक मजबूती का काम यहां पर जोंडियर में हमें दिखाई देता है और उसके साथ रात को काम करने के लिए एक लाइट दी गए है यहां पर आपको डंपर वगरा उठाने के लिए दोस्तों सिंगल वाल का इसमें ओप्सन मिलेगा जो कि आप डंपर उठाने में यूज ले सकते हैं उसके बाद अगर इसकी उपर की बात की जाए तो साइडों में एक एक वैक्ती बिलकुल आराम से बैठ सकता है और प्लेट जो इसका प्लेट फॉर्म है वो बिलकुल प्लेइन है दोस्तों और इसमें कलच के अगर बात की जाए सिंगल या डूवल कलच आप दोनों ले सकते हैं वो आपके लिए उप्सन हो सकता है और यहां पर जो इसमें बिल्ड क्वाल्टी है ट्रेक्टर के फिर्म कहूंगा कि बहुत ही अच्छी दी गई है जो अंडियर की तरफ से और इसकी जो कलच है दोस्तों बहुती इजी कलच है आप इसे जब दबाएंगे तो बिल्कुल कार की तरह दबने वाली कलच है ज्यादा जो और नहीं लगता है इसमें साइड शिफ्टिंग बहुती शांदार फिचर है जो अंडियर के इस ट्रेक्टर का इसमें आपको 1760 केजी का टोटल वेट मिलेगा ट्रेक्टर के अंदर दोस्तों और इस ट्रेक्टर के अगर आर्पियम की बात की जाए तो 2100 इंजन रेटिड आर्पियम है इसके ओइल इमस्टिस के अंदर आपको ब्रेक मिलेंगे और डिफ्रेंसियल भी श्ट्रेक्टर के अंदर यूज किया गया है कमपनी के तरफ से 2100 स्पाउर का ये ट्रेक्टर है और 3500 स्पाउर का इसका जो पीटियो पाउर है और फ्रंट से अगर मीटर देखते हैं तो काफी अट्रेक्टिव दिए गया है इस पर आपको बैठने के बाद काफी अची फेलिंग आती है इसके साइज में भी जो अड़ेस्टमन्ट की ग वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आओ तो इसको लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई डाउट है तो कमेंट करना जैहिंद वंदे मातरम